ज़्यादातर मूली की दो ही रेसिपीज़ बनाई जाती हैं, या तो मूली के परांठे या फिर मूली की सब्ज़ी। इसलिए आज मैं मूली की बिल्कुल अलग सी रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। जो लोग मूली नहीं खाते हैं, वो भी इसे बड़े शौक से खाएँगे। तो आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे एक मूली, एक गाजर अच्छे से धोने के बाद बारीक वाला ग्रेटर लेकर के उन्हें ग्रेट कर लेंगे। हम बनाएँगे आज मूली के कबाब और सिर्फ़ मूली से भी आप इस रेसिपी को बना सकते हैं, लेकिन मेरे पास सिर्फ़ एक ही मूली थी, इसलिए मैंने मूली के साथ साथ एक गाजर भी ले ली है ताकि क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ जाए। और कबाब के अंदर सब्ज़ियाँ बहुत ही बारीक चाहिए होती हैं, इसलिए मैंने छोटे वाला ग्रेटर इस्तेमाल किया है। और दोनों सब्ज़ियाँ अच्छे से हमने कद्दूकस कर ली हैं। अब इसके बाद हम एक पैन ले लेंगे और उसमें हम डालेंगे एक कटोरी पानी। पानी को अच्छे से उबलने दें और उसके बाद ग्रेट की हुई सब्ज़ियाँ उसमें ऐड कर देंगे। एक बार अच्छे से चला लेंगे, उसके बाद ढक्कन लगा करके सब्जियों को दो मिनट तक सॉफ्ट होने तक के लिए पका लेंगे। दो मिनट हो चुके हैं, सब्ज़ियाँ चेक कर लेते हैं, मूली और गाजर दोनों ही सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच garam masala, आधा चम्मच नमक, थोड़ी सी काली मिर्च। सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और मसालों को कुछ देर तक पकने देंगे। मसालों के पकने के बाद इसमें हम डालेंगे आधा कटोरी बेसन और आधा कटोरी बारीक वाली sooji. अगर आपके पास मोटी sooji है तो मिक्सी में चला करके उसे बारीक कर लीजिए और एक बार अच्छे से चला लेंगे और पूरा मॉइस्चर इसका ख़त्म हो जाए तब तक हम इस पेस्ट को पका लेंगे। और ये पूरी तरह से हमारा पेस्ट तैयार है, इसे ठंडा करने के बाद प्लेट में निकाल लेंगे। अब हाथों से मसलते हुए इसका एक डो बना लेंगे। तो कबाब बनाने के लिए पेस्ट बिल्कुल तैयार है, हाथों को चिकना कर लेंगे और नींबू के साइज़ जितना पेस्ट एक बार में हम तोड़ लेंगे और उसका राउंड राउंड करते हुए एक गोल गोल कबाब बना लेंगे। अब हथेलियों के बीच में कबाब को रखते हुए थोड़ा सा प्रेस करेंगे और इसे इस तरह से दबा लेंगे। इससे ये कबाब बहुत ही ज़्यादा करारा बनेगा। अब चारों तरफ़ हल्का हल्का सा इस तरह से करते हुए इसे एक फाइनल शेप दे लेंगे। इसी तरह से बाकी सभी कबाब भी हम बना करके तैयार कर लेते हैं। तो कबाब सारे रेडी हैं, इन्हें हम डीप फ्राई कर लेते हैं। तेल मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया है और तेल गर्म भी हो चुका है। अब इसके अंदर आराम आराम से हम छोड़ेंगे अपने कबाब। और गैस का फ्लेम हम पूरा हाई ना रख करके मीडियम टू हाई रखेंगे ताकि कबाब अंदर से क्रिस्पी हो सकें। तो साइड चेंज करते हुए कबाब को हमने फ्राई कर लिया है और ये पूरी तरह से क्रिस्पी लग रहे हैं। अब इन्हें हम बाहर निकाल देंगे और कबाब को फ्राई करने के लिए हमें दो से तीन मिनट का टाइम लगा है। इस तरीके से कबाब बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनते हैं।
कबाब बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं और खाने के बाद कोई भी नहीं कह सकता कि इन्हें हमने मूली से बनाया है। तो कबाब की इस रेसिपी को आप भी ज़रूर बना करके देखें और कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएँ कि आपके कबाब कैसे बने हैं। आप इन्हें ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन में पैक कर सकते हैं या फिर घर पे छोटी मोटी पार्टी हो तब भी गैस के लिए इन्हें हम बना सकते हैं। और अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।